हेलो फ्रेंड्स, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका स्वागत है। जो महिलाएं प्रेगनेंसी प्लान कर रही होती हैं या फिर जिनकी पहली प्रेगनेंसी होती है, जिन्होंने अभी प्रेगनेंसी जल्दी ही कंसीव किया है, वो महिलाएं ये जानना चाहती हैं कि प्रेगनेंसी कंसीव होने पे, प्रेग्नेंट होने पे Nausea Vomiting, ulti और मतली की प्रॉब्लम कब से स्टार्ट होती है और प्रेगनेंसी के दौरान ये प्रॉब्लम कब तक रहती है। अक्सर हम मूवीज़ में ये देखते हैं कि जब महिलाएं प्रेगनेंसी कंसीव करती हैं तो उनको वोमिटिंग की प्रॉब्लम होती है, जिससे सबको पता चलता है कि उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव किया है, वो प्रेग्नेंट हैं। तो क्या प्रेगनेंसी के दौरान सब महिलाओं को Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होना ज़रूरी है? तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के दौरान Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होना कब से स्टार्ट होता है और प्रेगनेंसी के दौरान ये प्रॉब्लम कब तक रहता है और क्या सब महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होना ज़रूरी है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगेगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब आप अपने पार्टनर के साथ रिलेशन बनाते हो तो एग और स्पर्म का फर्टिलाइजेशन होता है, एग और स्पर्म का निषेचन होता है। तो फर्टिलाइजेशन के बाद से सेल्स डिवाइड होने लगते हैं। पहले दो सेल बनता है, फिर चार सेल बनते हैं, फिर आठ सेल बनता है। तो ऐसे करके सेल्स डिवाइड होने लगते हैं और सेल का एक क्लस्टर बन जाता है, एक बंडल बन जाता है, जिसको कहते हैं ब्लास्टोसिस्ट। तो ब्लास्टोसिस्ट एक एम्ब्रियो होता है, एक भ्रूण होता है। तो फर्टिलाइजेशन के छः से बारह दिन के बाद, कम से कम छः दिन और ज़्यादा से ज़्यादा बारह दिन के बाद ये एम्ब्रियो, ये जो भ्रूण होता है वो फैलोपियन ट्यूब से ट्रांसफ़र होके यूट्रस में जाके यूट्रस की लाइनिंग के साथ, जिसको कहते हैं एंडोमेट्रियम, तो ये जो भ्रूण होता है वो जब एम्ब्रियो से जाके यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है तो इस प्रोसेस को कहते हैं इम्प्लांटेशन, प्रत्यारोपण। तो जब इम्प्लांटेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो एंडोमेट्रियम से प्लेसेंटा डेवलप होने लगता है और एम्ब्रियो डेवलप होने लगता है। तो वहाँ पे प्लेसेंटा दो हार्मोन प्रोड्यूस करता है। पहला होता है H C G hormone. H C G hormone human chorionic gonadotropin hormone होता है, जो प्रेगनेंसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सबसे पहले यूरिन में और ब्लड में H C G hormone produce होता है, जिसके कारण से प्रेगनेंसी पॉजिटिव आती है। और दूसरा हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन।
प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन प्रेगनेंसी के ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है और भी बहुत सारे प्रोजेस्ट्रॉन के काम होते हैं। प्रोजेस्ट्रॉन का काम होता है कि ये हमारे बॉडी के मसल्स को रिलैक्स करता है, लूज़ कर देता है, जिससे कि प्रेगनेंसी का ग्रोथ हो सके, प्रेगनेंसी का डेवलपमेंट हो सके। जैसे कि यूट्रस की साइज़ बढ़ती है, जब मसल्स लूज होते हैं तभी यूट्रस की साइज़ बढ़ती है। तो प्रोजेस्ट्रॉन के और भी बहुत सारे काम होते हैं। तो इसी प्रोजेस्ट्रॉन के कारण से प्रेगनेंसी के दौरान Nausea Vomiting की प्रॉब्लम, उल्टी और मतली की प्रॉब्लम, मतली को जी मिसलना भी कहते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि जब इम्प्लांटेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और प्लेसेंटा प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन सेक्रीट करने लगता है तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन के कारण Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होती है, उल्टी और मतली की प्रॉब्लम होती है। तो ये वो समय होता है जो आपका आने वाला पीरियड होता है, जो आपका नेक्स्ट पीरियड होता है, उसके दो से तीन दिन पहले या दो से तीन दिन बाद आपको ये प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाता है, जो कि आपके पीरियड मिस होने से पहले ही आपको Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होने लगती है। तो प्रोजेस्ट्रॉन के कारण ये प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा ब्रेस्ट में टेंडरनेस हो जाती है, ब्रेस्ट में पेन होने लगता है, ब्रेस्ट बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं। तो ये अर्ली प्रेगनेंसी के सिम्टम्स होते हैं जो प्रोजेस्ट्रॉन के कारण होते हैं। तो आपका इसके बाद से आपका अगला पीरियड मिस हो जाता है और उसके बाद से आप जब यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करते हो तो आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान प्रेगनेंसी की पहली तिमाही से यानी कि प्रेगनेंसी अर्ली प्रेगनेंसी में ही Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाता है और कई महिलाओं को प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में यानी कि चौथे महीने से पहले ही Nausea Vomiting की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। लेकिन अक्सर महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान पूरी प्रेगनेंसी कभी-कभी Nausea Vomiting की उल्टी और मतली की प्रॉब्लम रुक रुक कर होती रहती है। ये भी ज़रूरी नहीं है कि प्रेगनेंसी में सब महिलाओं को ये समस्या हो, क्योंकि सबकी बॉडी अलग-अलग होती है, सबकी बॉडी में हार्मोन्स के लेवल अलग-अलग होते हैं। तो प्रेगनेंसी के दौरान किसी को ज़्यादा Nausea Vomiting की प्रॉब्लम होती है तो किसी को कम होती है, तो किसी को होती ही नहीं है। लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, सिर्फ वन परसेंट ऐसी महिलाएँ होती हैं जिनको प्रेगनेंसी के दौरान Nausea Vomiting की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, I hope कि इस वीडियो से आपको ये जानकारी मिल गई होगी कि प्रेगनेंसी के दौरान Nausea Vomiting की प्रॉब्लम कब से स्टार्ट होती है और कब तक रहती है। तो अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके, और इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.